नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि sofolyte husk ग्रैन्यूल्स का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को कैसे लेना चाहिए और sofolyte husk ग्रैन्यूल्स की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। sofolyte husk ग्रैन्यूल्स का उपयोग कब्ज की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। sofolyte husk ग्रैन्यूल्स शरीर की आंतों में ज्यादा पानी को सोख कर और स्टूल को नरम बनाकर बाहर निकालने में मदद करता है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में sofolyte husk ग्रैन्यूल्स की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में sofolyte husk ग्रैन्यूल्स की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे पेट से गैस निकलना, पेट में दर्द होना, पेट में भारीपन होना, पेट भरा भरा हुआ महसूस करना और पेट में ऐंठन होना आदि side effects sofolyte husk granules की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को खाना खाने के बाद लेना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 18 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर 15 ग्राम यानी एक चम्मच sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को एक गिलास पानी में मिलाकर लेने की सलाह देते हैं। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को दिन में एक बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं, लेकिन कब्ज की समस्या ज्यादा गंभीर होने पर डॉक्टर sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को दिन में दो बार सुबह व शाम को भी लेने की सलाह दे सकते हैं। sofolyte husk ग्रैन्यूल्स की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पेट की आंतों में रुकावट होने पर, पेट की आंतों की कोई सर्जरी होने पर और अपेंडिसाइटिस होने पर sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना sofolyte husk ग्रैन्यूल्स को नहीं लेना चाहिए। कब्ज की समस्या से बचने के लिए और कब्ज की समस्या को ठीक करने के लिए आपको sofolyte husk ग्रैन्यूल्स के साथ साथ हर रोज एक्सरसाइज करनी चाहिए और हर रोज कम से कम आठ से लेकर दस गिलास पानी का सेवन जरूर करना चाहिए और कच्चे फलों व सब्जियों का सेवन ज्यादा करना चाहिए। sofolyte husk ग्रैन्यूल्स के डिब्बे को एक बार खोल लेने के बाद sofolyte husk ग्रैन्यूल्स के उस डिब्बे को दो सप्ताह के अंदर उपयोग कर लेना चाहिए। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है, कि सोफोलाइट हस्क ग्रैन्यूल्स प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाता है या नहीं। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सोफोलाइट हस्क ग्रैन्यूल्स को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सोफोलाइट हस्क ग्रैन्यूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।